नमस्कार दोस्तों मेरे नाम वीने सहनी और आज मैं आपके अपने यूटूब चैनल MS किलासिस में बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ आज हम बात करने वाले हैं UP Police के UP Police कोश्टेबल के सिलेबस और उसकी संपूर्ण जानकारी की बात करेंगे हैं इसमें अगर आप हमारे चैनल पर नहीं हैं तो करके अगर के आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजी तो चलिए बात करते हैं आपको अभी यह मालूम तो चली गया UP Police की बहुत बड़ी भरती आने वाली है इत्यास की सबसे बड़ी भरती कह जाने वाली है यह जिसमें लगबग पद कितने दिये गए हैं बावन हजार शिस्तो निन्यान में और इसकी जो आवेदन की तिथी बताए गई थी वह 15 जुलाई को बताए गई थी और इसको बताए और यह अभी तक संभावित है ठीक है और इसमें जो परिक्षा तिथी यह भी संभावित दी गई है क्योंकि दिसंबर दुयार तिथी बताए गया है परिक्षा की तिथी जो एक्जाम होगा हमारा लेकिन यह हम कंफर्म नहीं कह सकते क्योंकि यह संभावित है हम इसकी योग्यता की बात करते हैं योग्यता जो दी गई है वो 12 पास दी गई है और यदि जिस दिन आपके फॉर्म फिल पास नहीं है तो वो एक्जाम मतलब की अंतिम जो तिथी होगी फॉर्म फिल अप करने की उससे पहले होनी चाहिए अगर हम आयू की बात करें इसमें मैल केंडिडेट की तो यानि जो पुरुस की इसमें एज बताए गई है वो बताए गई है 18-22 वर्स पांच वर्स की आप बात करें मेल की तो इसमें जो उंचाई दी गई है हाइट दी गई है वह 168 सेम्टी मिटर दी यानि एक सो अड़ सेम्टी मिटर बताए गई है और जो सीना होगा वह 79 और फुलाओ के साथ पांच यानि पांच का फुलाओ आना चाहिए यानि लगबक कितना बैढ जागा य यह बैढ जागा 84 अगर हम फीमेल की बात करें फीमेल की हाइट इसमें बताए गई है 152 मेटर मांगी है इसमें ठीक है और इसमें जो यह 4.8 किलो मेटर क्योंकि जो मेल केंडिडेट है उसकी जो डिस्टैंस होगी यानि जो उसकी रनिंग होगी वह कितनी रहने वाली है 4.8 किलो मेटर यानि लगबग 4800 मेटर की इसमें दोड होने वाली है जो लगबग कितने मिनट में कम्प्लिट करनी है आपको 25 मिनट में 100 फीमेल की बात करें 152 मेटर हाइट और 2.4 किलो मेटर यानि 2400 मेटर की सम्थिंग इसमें दोड रहने वाली है और यह 14 मिनट में कम्प्ल के लिए लिखित परीक्सा इसमें चार पार्ट दिये गए आपके लिखित परीक्सा जिसमें जीके होगा हिंदी होगा मैथ होगा रिजनी होगा इसके सलेबस की बात हम यहां पे करेंगे ठीक है डिटेल से करेंगे जिसमें पर्षनों की संख्या कितने रहने वाली है डेड़ ये रहने वाला हैं OBC, SC, ST, EWS पर्मान पत्र और आपको ये सब को मालूमी होगा जब एक्जाम आता है और बहुत से कैंडिडियों इनको बनवा नहीं पाते इस्थाई पर्मान पत्र हो गया और ये OBC, SC, ST, EWS का पर्मान पत्र हो गया इसलिए इसको अभी बनवा कर रख इससे अच्छा पहले ही बना के रख लिए ताकि आपको बाद में किसी परेशानी को उठाना ना बढ़े और ये सभी राज्यों के लिए अवेलेबल है यहां पर सभी राज्ये आवेदन कर सकते हैं यह ऐसा नहीं है कि सिर्फ यूबी पुलिस की जो कैंडिडिट हैं बच् एग्जाम होगा यह आपको जहां रखना है ओनलाइन एक्जाम होगा नेगेटीव मार्किंग होगी इस में नेगेटीव मार्किंग कितनी होगी इसमें उन्वाइफ फॉर यानी 0.25 इसमें आपका अंग काट लिया जाएगा यह भी आप गलत करते हैं एक क्यूश्य अब हम हम बात करते हैं इसके स्लेबस की यह आपको मालूमी है चार पार्ट में इसका स्लेबस डिवाइड है जी के लगबा 38 कोश्चन हों है जिसमें विज्ञान, इतियास, भुगोल, अर्थविवस्ता, सविधान, करंट अफेर्स, परियावरन, प्रोसी देश, यूपी विसे शां और अगर आप जी के अच्छे तरह से पढ़ते हैं तो इसमें डेफिनिटली आपका एक्जाम करेक हो सकता है जी के और मैद, और रिजनिंग और ये सभी सब्जेक्ट इतने अच्छे हैं अगर आप ध्यान से इनको पढ़ा जाए तो बहुत आसानी से इसको करेक कर सकते हैं हिंदी के बात करते हैं 37 कोशन होने वाले हैं जिसमें वर्णमाला, तस्म तद्वो, परियावाची, विरोमसब्द, अनेकार्थिक, असुदवाक्य, असुदवे सुदवाक्योंगे इसमें लिंग होगा वचन, कारक, सवरणाम, विशेशन, काल, उपसर, परत्ये, संधी, स समाच विजरे, ठीक है, विरामचीन, मुहावरे, छंद, अलंकार, लेखक वे रचनाए, और इसमें रस, यह चैप्टर हिंदी के रहने वाले हैं, आप इनको अच्छे से कंप्लिट, जरूर कीजिएगा, मैत में 38 कोशन रहने वाले हैं, जिसमें संख्या पद्दी, सर्दी करन, दसमलो, मैं से ले से, अनुपायत है वसमानुपायत, परतिसत्ता, लाभायहानी, CIE and SI, यानि कंपाउंड इंटरेस्ट और सिम्पल इंटरेस्ट, साधरन व्याज, चक्रवदी व्याज, छूट, पौसत, समयवे कारिय, समयवे दूरी, सारणी गराफ, शेत्रमिती, य यहाने वाले हैं, आप इनको भी अच्छे से कीजिएगा, रीजिनिंग में भी 37 कोशिन दिये गए हैं, और यह सबसे अच्छा पार्ट बता जाता है, क्योंकि इसमें आप 37 कंप्लिट नंबर पा सकते हैं, इसमें लुप्त संख्या दी गई है, जैसे कि आपने देखा होग और फिर यहां पे छे अनुपाद यहां पर आपको बताना होता है, यह साथ दर्शेता का पार्ट होगा, वेन आरेक के कोशन होंगे, जैसे कि मेज, टेबल, पुस्तक देदी, आप बताएए इन में क्या संब्द है, और यह ऐसे देदी जाएगा, आप समझ सकते हैं, आप अच्छे से अपने टेबल के सामने लगाईए और एक चैप्टर कंप्लिट करते जाएए, चारों पार्ट का, अगर आप यह रणीती फोला करते हैं, तो आप डेफिनिटली एक्जाम को करेक्ट कर सकते हैं, रत संबंद, सांकेतिक बासा, बैठक वैस्ता, यह भी बहुत हा करते हैं, देशा परिक्षन, घर डर्पन परजा बहुत हिसा म, इसमें करोई लगाना होता है, कि करन लगाई हैंका, नियाय निगमन, नियाय निगमन भी बहुत है, बहुत आसानी से आप इसको कर सकते हैं, जङब बस एक बार servun भार घुवरे, और और अराम से हो जाएग तो इसमें हमें बताना होता है पर्थम दूसरा सही है या दूसरा तीसरा सही है या एक ही सही है ठीक है यह बताना होता है इसमें को आकर्तियों की गन्ना संख्या स्रेणी घनाव घनाव पद्रवेस्था करम इसमें भी आता है कि एक वेक्ति पहले स्थान से स्थान पर बैठ है और दूसरा वेक्थी अंतीम स्थान से अगर श्टार्ट कर जाएं तो बताईए बीच में कितने वेक्ति हैं, लास्ट में कितने वेक्ति बैठ हैं, यह बताना होता है यह हमने इसका पूरा सिलेबस देखा इधर हमने इसकी योग्यता इसमें आवेदन आयू सारी योग्यता लिखित प्रिक्षा परमान परते हैं यह हमने इसमें डिटेल से अच्छे से जाना है अगर आप इसको पूरे सिलेबस को एक कॉपी पे उतारिए या अपनी जहां आप देखा आईए और एक इस चीज़ को ध्यान से देखें कि किसी भी चीज़ को अगर आप ध्यान से करते हैं टार्गेट एक रहता है आपका तो आप उससे विचलित नहीं होते हैं क्योंकि जो बीच में आपको पता है कठनाईय बहुत आती है संगर्श बहुत आता है उ हाली में 2019 में लगबग काफी टाइम हो गया वेक एंसी आई है यूपी पुलिस की 2019 में एक्जाम हुआ तो दो बार वेक एंसी आई थी लगबग चालिस पैंतालिस अजार के complete something दो बार उसमें भी जो कटोफ गई थी आपकी वह जादा नहीं गई थी इसमें लगबग अगर और इसमें एसी की लगबग से काफी कम गई थी लगबग 166 के करीब या इससे ठीक है और जनल की लगबग 185 के सम्थिंग गई तो कटोफ भी लगबग इतनी हैने वाली है आपकी समें तो आप अच्छे से अपनी त्यारी को मजबूद कीजिए रनीती बनाईए syllabus को याद क पाएंगे तो syllabus याद कीजिए और डेट की जो प्रिक्सत ही इसी बताई गए December 2023 इसको ही मानके आप त्यारी कीजिए क्योंकि अब exam कब होगा यह नहीं बता सकते यह संभावित डेट है अगले जनवरी फरवरी में इसकी डेट जा सकती है ठीक है तो आई होब आपको यह जो वीडियो है अच्छी लगी होगी पसंदा ही होगी तो लाइक सब्सक्राइब सेर एंड जरू कीजिएगा ठीक है अपने दोस्तों को सभी और नेस वीडियो में हम बहुत सारी वीडियो लाने वाले हैं इसकी जीके की हिंदे की मैथ रिजनिंग की जिसमें आप अपने यू